Hello my lovely bakers तो ये एक Customer ने रेगुलर Customer है, जिन्होंने मुझे ऑर्डर दिए थे कि उनको Cream बहुत ही Cream कम चाहिए Cake में। तो इस तरह की Cake Order जब आती है ना, मैं Cake जो बेक करती हूँ प्रीमिक्स तो यूजुअली मैं 200 ग्राम लेती हूँ, लेकिन कम Cream यूज़ करने के लिए और 20 ग्राम ज़्यादा प्रीमिक्स लेती हूँ मतलब कि 220 ग्राम की प्रीमिक्स में यूज़ करती हूँ। अगर एक बात है, अगर आप Customer जिस तरह की Demand करते हैं Cake उसी तरह की देंगे ना तो एक बार लेंगे, फिर वो नेक्स्ट टाइम लेंगे, इस तरह करके वो आपके रेगुलर Customer बन जाएँगे। ये पहले मुझे जब ऑर्डर दिए थे, बोले थे कि कम Cream में Cake चाहिए तो उसी अकॉर्डिंग मैं ज़्यादा बेस का जितना भी साइज़ यूज़ करती हूँ उससे ज़्यादा ले ली और Cream का क्वांटिटी कम कर दी। तो उनका एक तो वेट बैलेंस हो गया और उनको कम Cream में Cake भी मिल गया। तो एक बार इस तरह वो लिए, तब Cake टेस्ट करने के बाद उनको लगा कि हाँ जिस तरह की वो Cake बोले थे, बिल्कुल उसी तरह की Cake उनको मिल गई। इसीलिए वो नेक्स्ट टाइम भी मेरे पास ही ऑर्डर देते रहते हैं। हमेशा वो छः सात बार तो Cake ले चुके हैं, जब भी लेते हैं दो दो Cake लेते हैं। तो इस तरह ही आपको Customer बेस बनानी है। आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ मेरे गलती एक हुआ था जो कि मैं शेयर की हूँ और क्या प्रॉब्लम होता है उसी तरह की डिज़ाइन करने में, ये सब वीडियो में है। तो वीडियो को एंड तक देखिए बिना स्किप किए तो ही आप जान पाएँगे कि क्या गलतियाँ ना करें। Cake को मैं तीन लेयर में कट करूँगी और Cake का मतलब साइज़ इतना बड़ा था कि आराम से 750 ग्राम Cake तो बन ही जाएगा। लेकिन मैं कम Cream यूज़ करके बेस ज़्यादा दे करके उनके लिए Cake बनाई। और Cake को तीन लेयर में मैं कट कर ली जिस तरह हमेशा करती हूँ। आपको हाँ मेरी स्पॉन्ज लगता है कि ड्राई है, लेकिन आपको वीडियो में जितना ड्राई दिखता है उतना है नहीं, क्योंकि घर के लिए भी मैं सिर्फ बेस कभी-कभी बनाती हूँ और हम वे, वैसे ही खाते हैं, मतलब उसी प्रीमिक्स से ही मैं बेस बनाती हूँ, वैसी सेम क्वांटिटी से, और ड्राई नहीं लगता है उतना आप जितना आपको वीडियो में लगता है। तो pineapple फ्लेवर का Cake था, आप देख सकते हैं कितनी पतली लेयर की मैं Cream दे दी। और वही सेम प्रोसेस, पहले बेस देना है, शुगर सिरप से इसको मॉइस्ट करना है, थोड़ा सा मतलब Cream स्प्रेड करने कर लेना है, फिर उसके ऊपर आपका जो क्रश है वो ऐड कर लेना है। हाँ, जो शुगर सिरप में यूज़ करती हूँ उसमें हमेशा मैं एसेंस ऐड करती हूँ और Cream में भी मैं जिस फ्लेवर का Cake है उसी फ्लेवर का एसेंस ऐड करती हूँ। और इस तरह स्प्रेड करने के बाद तीनों लेयर मैंने दे दी और <clears throat> तीनों लेयर देने के बाद शुगर सिरप से टॉप वाली लेयर को भी अच्छी तरीके से मॉइस्ट कर दी। अभी एक पाइपिंग बैग यूज़ करके मैं साइड में Cream लगा रही हूँ। आपका, आप Cake का साइज़ देख, देख सकते हैं, बड़ा दिख रहा है नॉर्मल हाफ़ के जी से और भी। और मैं इतना कम Cream यूज़ की हूँ कि साइड में थोड़ा थोड़ा कहीं पर दिख रहा था, वहाँ पर थोड़ा सा Cream लगा करके मैं इसको कवर अप कर रही हूँ। आप ट्राई कीजिए, Customer आप जब जब आपको ऑर्डर देते हैं मतलब ऑर्डर के अकॉर्डिंग आपको किस तरह की उनको cake चाहिए, decoration फ्लावर वाला या फिर जेल वाला या फिर गार्निश वाला चाहिए, सब कुछ आप पूछ लीजिए, उसी अकॉर्डिंग बनाइए ताकि आप उसी तरह की Cake बना पाए। और सबका डिज़ाइन मतलब प्रेफरेंस अलग अलग होता है। मैं उसी तरह ही Cake Customer से पूछ करके बनाती हूँ। उनको ये Cake में ना ना ही ज़्यादा Color चाहिए था, ना ही ज़्यादा decoration चाहिए था, और हाँ उनको चाहिए था चॉकलेट garnishing के साथ decoration, ना ही फ्लावर ज़्यादा चाहिए था, फूल नहीं, बिल्कुल भी नहीं चाहिए था। इसीलिए मैं इसको वाइट Color करने के लिए सोची और वाइट Color में साइड में वो पैलेट नाइफ से मैं बीच में आप देख सकते हैं मार्क लगा ली। फिर अब ये जो न्यूट्रल जेल आता है उसमें ब्लैक Color भर के इस तरह साइड में ड्रिप्स बना रही हूँ। और बनाने के बाद ये देखिए ऊपर से मैं एक ड्रप दे के फिर इसको नीचे की तरफ खींच रही थी। ये इस तरह की पैटर्न ना बहुत ही अच्छा दिखता है। देखिए इतना करने के बाद मैं अभी जो मोडे का डार्क कंपाउंड आता है उसको मेल्ट करके अभी चॉकलेट गार्निश बना रही हूँ। ये गार्निश ना बहुत ही लाइट वेट का होता है, बनाने में आसान होता है और अच्छा भी दिखता है, तो इसीलिए कभी-कभी ये तो मैं बनाने के लिए प्रीफर करती हूँ। बस स्पून से एक ड्रप चॉकलेट लेना है ओ एच पी सीट के ऊपर और रोटेट करते हुए इसको ऊपर खींचते जाना है थोड़ा थोड़ा। आप जैसे देख सकते हैं मैं जिस तरह पैटर्न बनाई, उतना करने के बाद इसको फ्रीज में 10 मिनट रख लेना है और ये पूरा सेट हो जाता है। और इसको अभी मैं निकाल करके Cake के ऊपर लगा रही हूँ। हाँ, मैं decoration करते वक्त थोड़ा सा गलती कर दी। ये Cake बनने के बाद उतना सुंदर नहीं दिख रहा था, लेकिन उतना भी ख़राब नहीं दिख रहा था, मतलब ठीक ठाक था। कभी-कभी ऐसा हो जाता है। इतने में भी एक एक अच्छा दिख रहा था, लेकिन मैं ये जो फ्लावर बनाई बाद में सोची कि बनाना नहीं चाहिए था। अगर बना बना रही थी ना, एक साइड में चॉकलेट रख करके एक साइड में फ्लावर बना लेती तो और अच्छा दिखता। मुझे तो इतना भी अच्छा नहीं लगा, फिर भी बना ली थी तो क्या करूं। और गोल्डन स्प्रे से अभी लेकर के इसको स्प्रे कर रही हूँ। जो चॉकलेट गार्निश लगाई थी एक साइड में भी लगाई, एक ऊपर तीन लगाई, और फ्लावर भी ऊपर बना ली और साइड में बना ली। उनको ज़्यादा Color भी नहीं चाहिए था, तो इसीलिए लाइट पिंक का ही मैं Cream बनाना प्रीफर की और उससे ही फ्लावर बनाई। और अभी थोड़ा सा मैं जो मल्टी Color का स्प्रिंकल आता है वर्मीसेली वाला, उसको इसके ऊपर स्प्रेड कर दी, तो ये मतलब कलरफुल दिखे, इसीलिए मैं इसको मतलब वो वर्मीसेली को इसके ऊपर इस तरह चारों तरफ स्प्रेड कर ली मतलब ऐड कर दी Cake के ऊपर। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके ऊपर ना जो Cake मतलब वाइट कलर के ऊपर हम जब जेल स्प्रेड करते हैं, आप देख सकते हैं चारों तरफ़ थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक कलर दिखता है। इस तरह की Cake Design अगर आप कर रहे हैं वाइट कलर के ऊपर कुछ जेल का डिज़ाइन मतलब पूरा पार्ट Cake का कवर नहीं हो रहा है जेल से तो आपको इसको Cake की डिलीवरी के एक घंटे पहले ही बनाना है, नहीं तो फिर इस तरह चारों तरफ़ वाइट में Cream मतलब कलर फैल जाता है तो ये आपको ध्यान रखना है। देखिए तो मुझे लगा कि इस तरह की प्रॉब्लम मतलब आपके साथ भी ना हो, इसीलिए मैं पहले आपके साथ शेयर कर दी। I hope कि आपको ये हेल्पफुल रहा होगा, वीडियो पसंद आया होगा, और thanks for watching.